नेमावर में हुए हत्याकाण को लेकर बुधवार के दिन गोड़वाना गंटंतर पार्टी के रास्टी महासचीव के नेतरतों में सेकडों की तादाद में महीला पूरुज जगन्य हत्याकाण को लेकर नेमावर पुलिस पर लापरवाई का आरोप लगाते हुए चार घंटे तक इंदोर बैतुल नेशनल हाइवे चक्का जाम कर विरोध प्रदर्शन किया पुलिस विभाग के वरिष्ट अधिकारियों की बात को समझा इसके बाद लोगों द्वारा चक्का जाम खोला गया 13 मई से लापता आदिवासी परिवार के पांस सदस्यों की रिपोर्ट नेमावर थाने में दर्ज करवाई गई थी उसके बाद पुलिस के ढूल मुल रवेयों को देखते हुए पार्टी के रास्टी महासचीव बलविर सिह तोमर ने परिवार के सभी सदस्यों को ढूने को लेकर पुलिस प्रसासन को एक सथा का एल्टीमेटम दिया था और उग्र आंदूलन करने की चेतावनी दी थी जिसकी जाज की जारही थी जाज के दोरान सभी संदिक्द लोगों से पूस्ताच कर तकनिक की आधार पर जानकारी ले जारही थी बागली से रवी पाठिदार की रिपोर्ट लोगों ने त्यान दिया क्योंकि उसको असीज सरमा इस्थानी विधायक का जो है उसको समर्थन आप लोगों था यहां था ने प्रवारी महोदे उसके उसमें दवाव में सायधवर काम कर रहे होंगे ऐसा मुझे जो लग रहा है तो आसीज सरमा के ऊपर भी यह प्रकंद और सबसे बड़ी चीज यहां पर हो रही कि जब तक यहां हमारे यह बोलते हैं अपर कलेक्टर हो एडियम साथ यहां कलेक्टर साथ यहां आके हमें लिखित में आस्वासन नहीं देंगे बांके और सर आपको बिल्कुल छूट देता हूं अगर आप लोगो गोली चलाना चाह जो भी करना चाहूं सब कर लो मैं सब के लिए तैयार और यह पूरे हमारे जुआ टीम तैयार करें आप कुछ नहीं बोले हम नेट जाएंगे आपको जो भी मारो ना डारेक्ट बनाया जी कि एक केस की जाज बंद कर दी जाए जी वह कौन लोग थे जिन लोगों ने पुलि कि यार लांच कराने की कोशिश की गई राजनितिक दवाओ उसका प्रूफ मिले ना मिले उसका तो मिले गए नहीं लेकिन वह ग्यापन जरूर यहां होगा पुरिस के पास कि उन लोगों ने दवाओ डाला प्रिशाशन में कि आप जाज क्यों कर रहें बंद करिए इस केस म में साहता मिलती है एक चीज यह बिंदो आवश्चक है कि हम भी बात करेंगे दूसरा अभी इस पीसाब ने इन से क्या वादा किया यहां पर वह बात होगी तो डियों जो है वो कल इनके खाते में पांच लोगों करेंगे यह करोड़ रुपया परिवार को दो एक को साज की नोक्री यह आप कर वालों जाड़े आट लग वाला आगे हम हमारे ढंक से लड़ते रहेंगे पर यह बिंदू आवश्य खेदेग सब्सक्राइब यहां पर ग्यापन भी देखे गए वो लोग जांच बंद करी जाए क्यों जांच कर रहे हैं तो उन तत्तों को जांच में सामिल करना पड़े हैं तो यह क्या पवित्र धर्ती नेमावर विद्या सागर जी महराज का आस्रम है नर्मदा का पवित्र गिनारा और सबसे यादा अब्राद इसी धर्ती पर अताता ही लोग कर रहे हैं इस पर थोड़ा सामिल कर देंगे हैं यह साड़ा डौला आपकरा दोगे हम सी एम से बात कर लिए बहुत गाड़ दूआ तो यह अब्रादियों ने गाड़ कर देंसे अधिकारी इंसको थोड़ी दो भारती नामा कावईदिका ने आकर बताया कि 13 मही से उनकी मम्मी और उनकी बहने और उनकी कजिन सिस्टर और जो भाई हैं वो गायब हैं नेमावर बसिस्टेंट से किराय से रहते थे इस पर हमने ततकाल कई टीमे बना कर इसकी खोजबिन की थी संपुर्ण जाच में यह तत्याया की जो नेमावर का रहने वाला सुरेन राजपुत नाम का लड़का था उसका जो रुपा हो गया और सुरेन राजपुत अपने पांस साथियों के साथ मिलकर इस घटना को अंजाम दिया और पांस लोगों को अपने खेत में गड़े के नीचे छुपा दिया था एक और इसका जो मित्र था राकेस खंड़वा का रहने वाला उसको इसने मृतिका रुपाली का मोबा सुरेन राजपुत का अभी प्राज जो हमने वी सीन भी देखी है उसमें कोई अपराद दर्ज नहीं इसमें पुलिस ने इतनी अच्छी विवेचना की है क्योंकि पांच लोग गुम हुए थे और वो एक धलित परिवार की थे तो हमने ये इसको एक पुलिस टीम भी अनु अधिकारी की उसमें बनाया था और इसमें हमने बहुत तकनीकी साक्ष और कई जीलों का भी हमने सहयोग लिया और कई बार टीमें चुकि जो रुपाली नामक लड़की थी उसका मोबाइल चालू था हमको ये था कि हाँ ये जो पांचों लोग हैं वो कहीं ने कहीं जिंदा हैं और हमारा उद्देश था कि इनको पकड़ करना है चुकि आरोपी सुरेंद राजपुत इतना सातिर था कि उसने स्कृत्त को अंजाम दिया था और मोबाइल अपने दोस्त को देकर हमको भटकाने का प्रयास किया लेकिन कुकि कानून के हाथ लंबे होते हैं और हम अथक परिश्रम भी कर रहे थे और इसलिए हमको यह सफलता मिली है देखते रहा गिया हम तो कहां पर अभी मामला जो हुआ है इसमें अभी क्या चाहरे है अपन कॉंगरेस ने क्या मुद्दे रखने हैं क्या मांगे रखने हैं नर्मदा नदी का पवित्र किनारा नेमावर की करती है जहां जेन समाज के संत बिद्द्या सागर जी महाराज का अपना मठ है असरम है जहां इंसा परम धर्म का नहरा लगता है उस नेमावर को अपराद का अड़्डा बना दिया सिवराज की सरकार के नाक के नीचे सिवराज का छेत्र लगा हुआ है वहां भी कल एक दलित के हत्ते हुई चीद गाओं में पांच जगन है पता निक क्या क्या अपराद बच्चीयों के साथ किया यहां पे बीजेपी के नेताओं के साहे में हमारा केना यह अपराजी तो पकड़ लिया अपने ज़िद धंग से जाच करते हैं बहुत पहले इस समाज के संगटन हो दबाव डाला था नेमा और पुलिस पे कि यह जाच सतकाल बंद की जाए इस जाच में कुछ नहीं रखा है असली असली चेहरा वो है जो पुलिस प्रसासन को राजनितिक दरा दमका के केस को फाइल करने की बात कर रहे थे और वो निर्विक पत्रकार ज स्टिकन नत्याकान के बारे में आगा किया प्रसासन को समाज को उसके खिलाब वेफाई यार कराने का सड़ेंद्र भाजापा की नेताओं की दबाव में मैं कहता हूं यहां का विधायक किस तरह का है किसा विधायक है तेरी नाक के नीचे दलीतों के अत्याचार हो रहा है और तेरे फोटों अपराजियों को साथ चप रहे हैं अरे यार कम से कम नर्मदा मैया की कसम खाले रहे हैं इससे अपराजों को जरा प्रस्रे मत दे भाई हम चाहते हैं इन बुंदों को जाच में समाइद किया जाए जो लोगोंने केस बंद करने के दबाव डाला उनको उन पुलिस कितनी जाच करेंगी इसलिए तो सीबियाई किसे जाच की मांग कर रहे हैं अरे जिस विदायक के छेत्र में नाक के नीचे यह हो रहा है मैं कितना बड़ा कलेजा हो गर है विदायक तेरा यहां आना चाहिए था इन लोगों के बीच में जो आदिवासी जलिद भाई बेन यह खड़े इनके बीच में आगे बेट बात कर कि हां उनको फासी की सज़ा दिलाएगा पर यह तो लोग अलग तरह के लोग है जैसे इस तरह यह जो मांगे हैं अब कि अगर पूरी नहीं ह अपराज हो रहा है कम से कम वह लोग तो आगया आएंगे कि एसी लूली लंगडी बहरी गूंगी सरकार से बदला ले सके ऐसे अताताईयों को राजनीती की कुर्सी पे बैठने का अधिकार नहीं है अब में मुख्यमंदी को मारने से तो जाने सरा क्यों मांग पूरी नहीं है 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 आप देख रहे हमारा चैनल है जब्ली 24 न्यूज हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना भूले